नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के यूट्यूब चैनल पर। तो ऐसा है कि Finland की मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ क्लोज़ हो चुकी हैं, बट एक यूनिवर्सिटी ने दोबारा फिर पोर्टल खोले हैं। तो अगर आप उस यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना चाहते हैं, कौन-कौन से प्रोग्राम है, क्या eligibility है, उसको मैं कंप्रहेंसिवली इस वीडियो के अंदर डिस्कस करूंगा। तो ऐसा है कि जिन बच्चों ने जैन फेब intake में कहाँ पढ़ने के लिए जाना है, Finland में, तो हमारे पास अप्रोक्स 20 बच्चों के एडमिशन ऑलरेडी आ चुके हैं, 20 बच्चों के एडमिशन ऑलरेडी आ चुके हैं और कुछ यूनिवर्सिटीज़ के जो डायरेक्ट डाले हुए हैं उनकी वेटिंग कर रहे हैं और ज्वाइंट entrance exam में भी बहुत सारे स्टूडेंट्स का हमने अप्लाई किया हुआ है। तो अभी मैं अपने बच्चों का जो मेरे साथ ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं उनका भी एडमिशन इमीडिएटली, मैं फिर बताऊं, इमीडिएटली इन प्रोग्राम्स में मैं डालूंगा। इसमें admissions जो है direct admission है, बट एक सिंपल सी इंटरव्यू ज़रूर होगी। और मैं फिर बता दूं, उन स्टूडेंट्स को मेरा मोस्ट welcome है जो हमारे साथ ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं, तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो हमारे कंसर्न डीलिंग हैंड से संपर्क कर लें, जहाँ जो मेरा ये व्हाट्सअप के ऊपर नंबर मेंशन किया है वहाँ पर टेक्स्ट कर दें, ताकि कोई भी बच्चा छूट ना जाए जो ऑलरेडी हमारे साथ रजिस्टर्ड है Finland के लिए, जो direct admission चाहते हैं। तो कोशिश हमारी ये है कि आज हम सारी की सारी एप्लीकेशन इस यूनिवर्सिटी के अंदर अप्लाई कर देंगे। तो ऐसा है कि Finland में हम बहुत सारे स्टूडेंट्स को पढ़ने के लिए भेजते हैं और Jan intake एक ऐसा intake रहा है हमारे लिए भी, क्योंकि Jan intake में first time in the history जो Finland की यूनिवर्सिटीज़ हैं उन्होंने top-up B.Sc Nursing के भी प्रोग्राम ओपन किए थे। उसमें भी हमारी बहुत सारे स्टूडेंट्स की एप्लीकेशन है जिन्होंने जीएनएम या B.Sc Nursing की हुई थी, तो उनके रिजल्ट्स भी हम वेट कर रहे हैं। हमारे सारे के सारे Nursing स्टूडेंट्स की इंटरव्यू हो चुकी हैं। तो हमारे पास Finland में नंबर ऑफ ऑप्शंस हैं अगर आपने Finland में हायर स्टडीज़ के लिए जाना है। बट एक मेरा बहुत बड़ा इंटेरोगेशंस है, चाहे वो Finland है, चाहे वो लाटविया है, चाहे वो स्वीडन है, चाहे वो डेनमार्क है, कोई भी, चाहे वो कनाडा है, किसी भी कंट्रीज़ में आज की डेट में जॉब्स की अवेलेबिलिटी नहीं है। अगर आपके पेरेंट्स आपको 2 साल तक फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हैं, आपकी ट्यूशन फीसेस आपको प्रोवाइड कर सकते हैं, तब फॉरेन कंट्रीज़ की ओर तवज्जो करें। अदरवाइज आप अपना टाइम और मनी वेस्ट करेंगे। मैं फिर बताऊं, we are only taking the serious students. ये जो फैक्ट है Crown Immigration के चैनल के ऊपर ही मिलेगा, बट डिसीजन आपका है। फॉरेन जाना बहुत ही ईजी है इंस्टेड ऑफ वहां पर सर्वाइव करना। तो पार्ट टाइम जॉब में अगर मिलती भी है तो आप अपने खाने पीने या जो अकोमोडेशन के चार्जेस हैं वो मैनेज कर पाएंगे। तो ऐसा है, तो Crown Immigration ने अभी रिसेंटली एक बहुत बड़ा एग्जीबिशन या सेमिनार एजुकेशन से रिलेटेड अटेंड किया था, जो इंटरनेशनल एग्जीबिशन था, जिसके अंदर 100 से ज़्यादा, 100 से ज़्यादा जो कंट्रीज़ की यूनिवर्सिटीज़ आई हुई थी और उन यूनिवर्सिटीज़ को, उन कंट्रीज़ के रिप्रेजेंटेटिव को हम मैंने फिजिकली मिला है, तो उसका क्लिप भी मैंने इस वीडियो के अंदर लगाया हुआ है। अगर आपने उस सेमिनार्स की और भी बहुत सारी वीडियोस वॉच करनी है तो उसकी हमने एक डेडिकेटेड playlist भी बनाई हुई है जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगी है। तो अगर आपकी डेस्टिनेशन Finland में हायर study की है, उसकी भी हमारी दो डेडिकेटेड प्लेलिस्टें हैं, study in finland और Success Story of Finland, दोनों के लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगाए हैं। वहां जाकर Finland की फ्री ऑफ कॉस्ट आप नंबर ऑफ वीडियोस वॉच करें। देयर आफ्टर आप अपने जो प्रोस्पेक्टिव कंसल्टेंट को अंगेज करें। मोटिवेशंस में ना आए कि मेरे वीज़ाज आए हुए हैं तो आपको भी वीज़ाज गारंटी से, वारंटी से वहाँ लाखों रुपए कमाएंगे, उन चीज़ों को अवॉइड करें। Finland, जब Finland के अलावा भी किसी कंट्री में जाना है तो इकोनॉमिकल से इकोनॉमिकल, मिनिमम से मिनिमम या फ्री जैसी कंट्रीज़ में जाने की कोशिश करें आज की डेट में। और जो कंसल्टेंट ट्रांसपेरेंट हैं, ट्रुथ बताते हैं, उनको एंगेज करने की कोशिश करें। Finland का जैसे मुझे नॉलेज है, इसी तरीके से हमें 100 कंट्रीज़ का नॉलेज है। अगर आपने किसी भी कंट्री में पढ़ने के लिए जाना है तो हमारी उस स्पेसिफिक कंट्री की playlist जरूर वॉच करें हमारे चैनल के ऊपर जाकर। तो अभी जो programs हैं, इसमें जो programs हैं, 5 programs हैं। एक तो International Business Management जिसको हम कहते हैं, ये प्रोग्राम है। इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट का आपको प्रोग्राम मिलेगा, आपको Information Technology का मिलेगा, मैकेनिकल का मिलेगा और Nursing का programs बैचलर में वहाँ की जो यूनिवर्सिटी ओपन है उसमें मिल सकता है। और ये Direct Admission है, इसमें एक सिंपल सी interview ज़रूर होगी और इसकी कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है। तो eligibility क्या है, बच्चों के पास आइदर इंग्लिश में क्या क्या आपके पास आइल्स 6 बैंड है तो अप्लाई कर सकते हैं, आपके पास पीटी 55 है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, आपने टॉफल किया हुआ टॉफल में 60 है तो अप्लाई कर सकते हैं। इवन कैम्ब्रिज का भी आ, आ, अगर आपने कैम्ब्रिज का एक इंग्लिश का टेस्ट होता है वो किया हुआ, उसमें 169 समथिंग पॉइंट लेने पड़ते हैं, अगर वो है तब भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर यूकेवीआई एकेडमिक ऑनलाइन भी एक्सेप्टेबल है, आपका पीटी जो ऑनलाइन है वो भी एक्सेप्टेबल है। इवन जो बच्चे Nursing में बहुत इंटरेस्ट दिखाते हैं कि सर हमें Nursing में डायरेक्ट कहीं से एडमिशन मिल जाए, उनके लिए भी this is very good opportunity, क्योंकि इसमें विदाउट entrance exam आपको इन programs में एडमिशन मिल सकता है। अपार्ट फ्रॉम these requirement, ये तो है ही है। अगर आप चाहते हैं कि मैंने Nursing में ही एडमिशन लेना है, Nursing आप इस तरीके से भी Direct Admission ले सकते हैं। हाँ, जिन बच्चों ने सैट किया है, जिन्होंने सिर्फ सैट किया है, कोई इंग्लिश प्रोफिशिएंसी की रिक्वायरमेंट नहीं है, आपका सैट का स्कोर 550 है, 550 है, तो आपको direct without IELTS, without anything direct nursing में भी एडमिशन मिल सकता है। तो Nursing के दो वे हैं एडमिशन के इस यूनिवर्सिटी के अंदर, एक तो सैट के थ्रू है, तो दूसरा Direct Admission है आईएल्स के थ्रू, आईएल्स और पीटी के थ्रू, जहां आपने टॉफल या कैम्ब्रिज का जो इंग्लिश का प्रोफिशिएंसी टेस्ट दिया हो। तो अभी डिपेंड आपके ऊपर है, आप जितनी जल्दी इसमें अप्लाई करेंगे उतनी जल्दी आपको एडवांटेज मिलेंगे। इवन इसका जो एक्सेप्टेंस लेटर है आपने सेवन डेज के अंदर एक्सेप्ट करना है और सेवन से और पंद्रह से बीस दिन के अंदर आपको tuition फीसेस ट्रांसफर करनी पड़ेगी। प्लस पॉइंट क्या है, आपको यहाँ पर साल की फीस अप्रॉक्स 7800 यूरो भेजकर भी आप यहाँ पर जा सकते हैं, वो भी प्रोविज़न है। सिर्फ अठहत्तर सौ यूरो देकर साल की फीस विद स्पाउस डिपेंडेंट बच्चों के साथ Finland में जा सकते हैं। अगर आपकी Finland से रिलेटेड किसी भी टाइप की कोई क्वेरी है, आपका कोई एडिशनल डॉक्यूमेंट या supplementary आया हुआ है उसको कैसे उसकी रिप्लाई करनी है, आपको फंड्स में कोई प्रॉब्लम आ रही है, आपकी कोई वीज़ा अपॉइंटमेंट में कोई प्रॉब्लम आ रही है, आपका Finland की यूनिवर्सिटी से एडमिशन नहीं आ पा रहा है, तो क्या करना है, पीजी डिप्लोमा को अवॉइड करें, टेलर मेड प्रोग्राम्स को अवॉइड करें, पाथवे प्रोग्राम्स को अवॉइड करें अगर आपकी eligibility direct programs में बनती हैं। हमारे पास Finland में free study के भी ऑप्शंस हैं, बट आपकी प्रोफाइल कैसी है। फ्री में आप स्कूलिंग कर सकते हैं, फ्री में आप टीचर ट्रेनिंग कर सकते हैं, फ्री में आप वोकेशनल ट्रेनिंग कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस हैं Crown Immigration के पास। अगर आपकी डेस्टिनेशन Finland में हायर स्टडीज़ की है तो Crown Immigration का ओपिनियन जरूर लें। और सबसे प्लस पॉइंट क्या है, पंद्रह हज़ार रुपया हम रजिस्ट्रेशन का लेते हैं एट द टाइम ऑफ जब आप अपना प्रोसेस हमसे स्टार्ट करवाते हैं। पंद्रह हज़ार रुपया एडमिशन के बाद है और बाकी हमारी एंटायर फीस जब बच्चे का वीज़ा ग्रांट होता है उसके बाद लेते हैं। तो ये चीज़ें भी आपने देखनी है जिस कंसल्टेंट के थ्रू आपने अप्लाई करना है। आप हमारी service online by sitting anywhere in the world ले सकते हैं, चाहे वो Finland है या कोई भी कंट्री है। हम किसी भी बच्चे से कोई भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं लेते हैं। अभी लास्ट मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी, इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और इसको अपने अनदर फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें जो फॉरेन में हायर स्टडीज़ के लिए जाना चाहते हैं। Thank you.